देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा महाकाल लोक को राष्ट्र को समर्पित करने के बाद शिव भक्तों में काफ़ी उत्साह है। जो महाकाल लोक है उसे देखने के लिए ढोल धमाके झांझ मंजीरे के साथ यहाँ पर शिव भक्त आ रहे हैं। किस प्रकार का माहौल है यहाँ?
ओम नमः शंभवाय च मयो भवाय च नमः अस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। शिव की नगरी शिव का धाम और शिव ही करेंगे सबके काम। उज्जैन उल्लासित है, आह्लादित है। हर मन में दीपावली के पूर्व भक्ति, शक्ति और मुक्ति के दीप जल रहे हैं। कल माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने महाकाल लोक को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोकार्पित किया है और उसी खुशी को, उसी आनंद को भस्मरमैया भक्त मंडल के माध्यम से प्रवीण मादुस्कर जो कि इसके संरक्षक है, ढाल ढोल झांझ भजीरे के माध्यम से हम अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं।
क्या लगता है आज तो ऐसा लग रहा है कि भगवान महाकाल की सवारी निकल रही है और सभी शिव भक्त उत्साहित हैं। क्या कितने वर्षों से इसका इंतजार था आप लोगों को?
हम लोगों को इस महाकाल लोक का उद्घाटन के लिए यशस्वी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उनके लिए जिस प्रकार दीपावली का महाउत्सव ढोल धमाका जोर से बाजे होई धमाका ताली का, जिस प्रकार वो उल्लास के साथ हम लोग इंतजार कर रहे थे दस वर्षों से कि ये कार्यक्रम कब हो, और इस प्रकार भस्मरमय भक्त मंडल भव्य प्रस्तुति देकर ऐसा आनंद का विषय और ऐसा आनंद मंगल होते कार्य रहे।
क्या लगता है आपको अब शिव भक्तों को और सुविधा मिलेगी यहाँ पर?
जी बिल्कुल, सुविधा से ज़्यादा प्रसन्नता रहेगी। इस शिवलोक में घूमने से आदमी में आध्यात्मिक जागृति होगी और भगवान महाकाल के साक्षात दर्शन का लाभ प्राप्त होगा। जय श्री महाकाल।
क्या लगता है आपको, छोटे-छोटे बच्चे भी आए हैं यहाँ पर, क्या लग रहा है आपको किस तरीके से माहौल है यहाँ महाकाल लोक का?
अच्छा माहौल है।
तो आप क्या डमरू बजाने आए यहाँ पर?
हाँ।
छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग तक महाकाल की नगरी में उत्साहित हैं। शिव भक्त कई वर्षों से इस महाकाल लोक के उद्घाटन और महाकाल लोक के विस्तारीकरण का इंतजार कर रहे थे। उनका इंतजार आज खत्म हुआ है और जो महाकाल की नगरी में जो शिव भक्त हैं वे काफ़ी उत्साहित हैं और ढोल धमाके के साथ राजाधिराज भगवान महाकाल का आशीर्वाद लेने के लिए जा रहे हैं। कैमरामैन संदीप के साथ विक्रम सिंह जाट, ABP News, उज्जैन।